हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक है। तो बहुत ही दिन बाद एक वीडियो आ रहा है आपके सामने आज। तो ये किस चीज़ के लिए मैं आज बता रहा हूँ, आप लोग टाइटल और थंबनेल देख समझ ही चुके होंगे। एनटीपीसी का असिस्टेंट इंजीनियर का रिक्रूटमेंट आ गया है 2021 में। ये असिस्टेंट इंजीनियर का लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है एनटीपीसी की तरफ से। एनटीपीसी का फुल फॉर्म आप लोग समझोगे तो नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। तो बहुत ही अच्छा एक रिक्रूटमेंट, बहुत ही अच्छा एक जॉब है। तो पोस्ट नेम जो है ये असिस्टेंट इंजीनियर है। तो इसी वीडियो में सब कुछ रहेगा, क्या क्या डिटेल्स, क्वालिफिकेशन और डेट के बारे में, मोड ऑफ सिलेक्शन के बारे में। तो अभी तक आप चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE कर लीजिए एंड बाजू में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल करके रखिए, क्योंकि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो इम्पोर्टेंट डेट जो है ये बात किया तो स्टार्टिंग डेट है 24 फरवरी से ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो गया है। लास्ट डेट है टेंथ मार्च। और एप्लीकेशन फ़ी की बात किया जाए तो यहाँ पर general, OBC and EWS candidate के लिए थ्री हंड्रेड रुपया फ़ी है। S C, S T N, X S M के लिए कोई फ़ी नहीं है। पेमेंट आप लोग किसी भी थ्रू से कर सकते हो, online, net banking, credit card, debit card और चलन कार्ड के भी। तो एडमिट कार्ड अवेलेबल सुन। तो इस, इसका जो स्टेज वन, स्टेज टू दो एग्जाम होता है। स्टेज वन में जो होगा ये होगा जनवरी 2021 और स्टेज टू जो होगा एग्ज़ाम डेट इसका बता रहा है फरवरी। तो आप लोग मान लीजिए ये गलत है, ठीक है, इसमें गलत दिखा है 2000, ये जनवरी, ये फरवरी, ये गलत लिखा है, ठीक है। और जो आप लोग पकड़ लीजिए इसका दो मंथ बाद, मतलब मार्च, जून, जून का आप लोग पकड़ लीजिए, जून में इसका एग्ज़ाम होने वाला है। तो जॉब लोकेशन जो होगा वो ऑल ओवर इंडिया से यहाँ पर कैंडिडेट सिलेक्ट हो, हो पाएगा, इसलिए ऑल ओवर इंडिया इसका जॉब लोकेशन रहता है। एज लिमिट आपको कैलकुलेट करना है फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी की में मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स, इसका नीचे बस होना चाहिए। तो मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स से ऊपर हो जाएगा तो आप लोग इस चीज़ में अप्लाई नहीं पा-, कर पाओगे। But S C and S T candidate के लिए अपर एज लिमिट के लिए पाँच साल छूट है एंड ओबीसी के लिए तीन साल छूट है। तो नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, टू हंड्रेड थर्टी पोस्ट है। Number of post, total post है टू हंड्रेड थर्टी मतलब। और कैटेगरी वाइज भी इन्होंने डिटेल्स बता दिया है। एक्सपीरियंस इंजीनियर ई टू यहाँ पर टू थाउजेंड टू हंड्रेड पोस्ट है एंड असिस्टेंट केमिस्ट के लिए यहाँ पर थर्टी पोस्ट है। पे स्केल इन्होंने अभी तक नहीं बताया। तो टू हंड्रेड थर्टी पोस्ट है total, experience engineer E two and assistant chemist. तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या हो रहना चाहिए, जो यहाँ पर दो सौ पोस्ट है एक्सपीरियंस इंजीनियर उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, बी ई मतलब बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बी टेक तो बीटेक में आप लोग या बीटेक बीई में आप लोग सिक्सटी परसेंट मार्क्स है एंड वन ईयर एक्सपीरियंस है, तब आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाओगे। मतलब इंजीनियरिंग एक्सपीरियंस इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। मतलब यहाँ पर वन ईयर का एक्सपीरियंस भी मांग रहा है। कोई किसी भी कंपनी किसी भी इंडस्ट्री में आप लोग वन ईयर एक्सपीरियंस है इंजीनियरिंग रिलेटेड जो होता है BE and B tech engineering, तो वहाँ पर सिक्सटी परसेंट मार्क्स भी चाहिए। असिस्टेंट केमिस्ट की बात किया तो यहाँ पर थर्टी पोस्ट है असिस्टेंट केमिस्ट के लिए। तो candidate having master degree MSc in chemistry, तो मतलब कैंडिडेट को मास्टर डिग्री होना चाहिए, मतलब एमएससी होना चाहिए केमिस्ट्री में। केमिस्ट्री में कोई एमएससी करके रखा है with minimum sixty percent, minimum sixty percent होना चाहिए। For SC and ST candidate के लिए ओनली पास, मतलब एससी एंड एसटी कैंडिडेट के लिए कोई मतलब परसेंटेज नहीं चाहिए, मतलब सिर्फ एमएससी करके रखा है केमिस्ट्री में तो भी आप लोग अप्लाई कर पाओगे बस। बट अदर जो होता है जनरल ओबीसी उसका कैंडिडेट के लिए एमएससी होना चाहिए केमिस्ट्री में, सिक्सटी परसेंट मिनिमम मार्क्स भी चाहिए, तो आप लोग अप्लाई कर पाओगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, वहाँ से भी आप लोग डायरेक्ट अप्लाई कर पाओगे, जो कि एनटीपीसी का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो ये जो होगा ये इसका सिलेक्शन क्या होगा, रिटन एग्जामिनेशन में आप लोग को क्वालिफाई करना है, स्टेज वन स्टेज टू, बस इतना ही इसका प्रोसेस है। तो आई होप कि आज वीडियो आपको समझ में आ गए और पसंद भी आए तो एक LIKE कर दीजिए, फ्रेंड के साथ जल्दी से शेयर कर दीजिए। एंड अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE भी कर दीजिए। तो आज के लिए मेरे तरफ से बस इतना ही। Thank you for watching.